तो और देखिए, अपने दर्शकों को समझा देते हैं कि देश की कुल तेरह राज्यों की अट्ठासी लोकसभा सीटों पर दूसरे चरण में जो मतदान हो रहा है, जिसमें आठ सीटें उत्तर प्रदेश की हैं, बेहद महत्वपूर्ण सीटें हैं। यूपी की किन किन सीटों पर चुनावी संग्राम आज छिड़ा हुआ है, ये आप जान लीजिए। ग्राफिक्स आप मेरे आसपास देख सकते हैं, इनको देख के आप अंदाजा लगा सकते हैं कि गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, मेरठ, अमरोहा, बागपत, बुलंदशहर और अलीगढ़, ये वो आठ सीटें हैं जिनके ऊपर मतदान सुबह सात बजे से शुरू हो चुका है। यूपी की ये आठ सीटें बेहद महत्वपूर्ण, जिस पर मुकाबला कड़ा बताया जा रहा है, त्रिकोणीय बताया जा रहा है। गाजियाबाद की आप बात करते हैं तो यहां पर मुकाबला अतुल गर्ग बीजेपी के प्रत्याशी, कांग्रेस की डॉली शर्मा और बीएसपी के प्रत्याशी नंद किशोर पुंडीर के बीच में है। गौतम बुद्ध नगर की आप बात करते हैं तो यहां पर डॉक्टर महेश शर्मा तीसरी बार चुनावी मैदान में बीजेपी के टिकट पर है। सपा से डॉक्टर महेश सिंह नागर है, बीएसपी से राजेंद्र सिंह सोलंकी है। मेरठ में मुकाबला त्रिकोणीय है, बीजेपी के अरुण गोविल यहां से पहली बार चुनावी मैदान में है, सपा से सुनीता वर्मा है, बसपा से देवव्रत त्यागी है। अमरोहा की बात करते हैं जो कि एकमात्र सीट है पिछली बार बीजेपी के हाथ से निकली थी, बीएसपी के खाते में सीट है, जहां पर कांग्रेस कुंवर दानिश अली, बीजेपी के प्रत्याशी कंवर सिंह तंवर और बसपा की प्रत्याशी मुजाहिद हुसैन इस बार चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं। इसके अलावा आप आगे बढ़ते हैं और बागपत की बात करते हैं तो बागपत का ही आप चुनावी समीकरण समझिए, जहां से रालोद के प्रत्याशी राजकुमार सांगवान है, सपा के अमरपाल शर्मा है और बीएसपी के प्रत्याशी प्रवीण बैंसला है। मुकाबला त्रिकोणीय यहां पर भी। मथुरा वीवीआईपी सीटों में आती है, जिसमें बीजेपी एक बार फिर से चुनावी मैदान में बीजेपी के टिकट से है, तीसरी बार जीत का दम ठोक रही है। बीजेपी की हेमा मालिनी, कांग्रेस के मुकेश धनगर हैं और बसपा से सुरेश सिंह यहां से चुनावी मैदान में हैं। अलीगढ़ में आप देखते हैं तो यहां मुकाबला त्रिकोणीय है। एक बार फिर से बीजेपी के सतीश कुमार गौतम यहां से मैदान में, जिन्होंने सुबह News18 से बात करी है। सपा के कैंडिडेट चौधरी विजेंद्र सिंह यहां से है और बसपा से हितेंद्र कुमार बंटी यहां से चुनावी मैदान में है। आगे बढ़ते हैं और जल्दी से आपको बताते हैं बुलंदशहर में किसके बीच में मुकाबला है। बीजेपी के डॉक्टर भोला सिंह है, कांग्रेस के शिवराम वाल्मीकि हैं और बसपा से गिरीश चंद यहां से चुनावी मैदान में हैं। तो अब आप ये जान लीजिए कि 2019 के नतीजे यहां से कैसे आए थे। 2019 के नतीजे की आप बात करते हैं तो यहां पर आठ लोकसभा सीटों में से सिर्फ एक पर समाजवादी पार्टी ने जीत दर्ज की थी। समाजवादी पार्टी और बसपा का उस टाइम पे गठबंधन था, जिसके खाते में समाजवादी पार्टी के में ये सीट गई थी और बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट ने यहां से जीत हासिल की थी और सात पर कमल खिला था। अब इन तस्वीरों को देख के आप अंदाजा लगा सकते हैं कौन कौन पिछली बार जीता था। गौतम बुद्ध नगर से महेश शर्मा जीते थे, बुलंदशहर से भोला सिंह जीते थे, अलीगढ़ से सतीश गौतम जीते थे, मथुरा से हेमा मालिनी जीती थी, गाजियाबाद से वीके सिंह जिनका इस बार टिकट काट दिया गया है वो जीते थे, मेरठ से राजेंद्र अग्रवाल जीते थे, बागपत से सत्यपाल सिंह, अमरोहा से कुंवर दानिश अली जो कि बसपा के कैंडिडेट उस वक्त थे और इस बार कांग्रेस के टिकट पर चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे हैं। हमारे साथ हमारे साथ हमारी सहयोगी आस्था भी इस समय न्यूज रूम से जुड़ गई है। सीधे रुख करेंगे आस्था की तरफ। आस्था, ओवर टू you.